नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अक्षय। आज हम रिव्यू करेंगे new Jeep Compass model S का। टोटल सेवन कलर्स के अंदर आती है। ये आप ब्रिलियंट ब्लैक देख रहे हैं अपनी आंखों के सामने। प्राइस की बात करें तो शुरू होती है मॉडल एस की प्राइस मैनुअल ट्रांसमिशन के अंदर twenty seven lakh ninety nine thousand rupees से and goes through thirty two lakh seven thousand rupees ex showroom. शुरू करने से पहले हम धन्यवाद देना चाहेंगे Skyline jeep का। अगर आपको जीप का कोई भी प्रोडक्ट देखना हो, शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कीजिए, विजिट कीजिए Skyline Jeep Hisar. Two engine option आते हैं, पेट्रोल एंड डीजल। ये आप डीजल देख रहे हैं। डीजल के अंदर आपको 1956 सीसी का two litre multi jet phase two diesel engine आता है, जिसकी पावर 170 पीएस है 3750 आरपीएम पर। टॉर्क आपको 350 न्यूटन मीटर मिलेगा 1750 से लेकर 2500 आरपीएम पर। डीजल के अंदर आपको फोर बाय टू और फोर बाय फोर का ऑप्शन मिलता है। ट्रांसमिशन में आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और नाइन स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। ऐसी दिखती है आपकी की की के ऊपर आपको जीप का लोगो मिलता है और यहाँ पर आपको बटन दिया गया है जिससे आप ऊपर कर कर आपकी जो है मैनुअल की है वो निकल जाएगी, वो भी ईजिली। देखिए कुछ इस प्रकार से। अगर आपकी बैटरी जो है वो डेड हो जाती है तब आप मैनुअल की को यूज़ में ले सकते हैं। बैक साइड पर आपको लॉक, अनलॉक और आपको बूट ओपन करने का बटन मिलता है। डबल प्रेस करेंगे तो आप बूट एक्सेस कर पाएंगे अपना। चलिए मैं आपको अनलॉक करके दिखा देता हूँ। जब आप अनलॉक करेंगे आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर मिलते हैं सिक्वेंशनल एलईडी डीआरएल। उसी के नीचे आपको न्यू एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं। यहाँ पर आपको जीप मल्टी बीम एलईडी लिखा हुआ मिलता है और यहाँ पर आपको मिलती है न्यू सेवन स्लॉट ग्रिल जो आपकी ग्रे कलर के इंसर्ट के अंदर आती है। ये आपका कैमरा और यहाँ पर आपको जीप लिखा हुआ मिलता है, वो भी ग्रे कलर के अंदर। ये आपका black colour glittering effect paint में। यहाँ पर आपको दूसरी साइड का LED DRL, new projector headlamp, ये आपका एलईडी फॉग लैम्प। कैपेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको ऑल सीजन टायर्स मिलते हैं, फ्रीक्वेंसी सिलेक्टिव डैम्पिंग सस्पेंशन मिलता है, डायनामिक स्टीयरिंग टॉर्क आता है। बात करें फ्रंट सस्पेंशन की, यहाँ पर आपको MacPherson strut with lower control arm suspension मिलता है।
आइए आगे बात करते हैं अब हम। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक दी जाती है, सेंटर में आपको जीप का लोगो मिलता है रिम के अंदर। बात करें टायर सेक्शन की, टायर सेक्शन आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। टायर सेक्शन आप वीडियो को पॉज कर कर भी देख सकते हैं। ये आपके new diamond cut alloy wheels आते हैं इसके अंदर। Tyre section two twenty five, fifty five R eighteen. ये आपका new diamond cut alloy wheels देखने में बहुत ही बेहतरीन, सुंदर और आकर्षक दिखता है। साइड क्लैडिंग है, यहाँ पर आपको ग्रे कलर के अंदर कंपास लिखा हुआ मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ग्रे कलर के अंदर ओ आर वी एम मिलते हैं, जो कि integrated L E D turn indicator के साथ आते हैं। ऑटो फोल्डेबल और एडजस्टेबल है ये। मॉडल एस के अंदर आपको डुअल टोन पेंट रूफ आता है। रूफ आपकी ग्रे कलर की आएगी, बाकी नीचे वाला पोर्शन आपका ब्लैक कलर के अंदर आएगा। सनरूफ दी जाती है। ए पिलर आपको ग्रे कलर में मिलता है, बी पिलर आपको पियानो ब्लैक में आता है और सी पिलर भी आपको पियानो ब्लैक में आता है। यहाँ पर आपको बॉडी कलर डोर हैंडल मिलते हैं। बात करें फ्यूल टैंक की, यहाँ पर आपको 60 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। बात करें रेयर सस्पेंशन की, यहाँ पर आपको मल्टी लिंक सस्पेंशन मिलता है, स्ट्रट असेंबली के साथ आता है जो। रेयर के अंदर भी आपको डिस्क ब्रेक दी जाएगी। ब्रिजस्टोन के टायर हैं। टायर सेक्शन आपका एग्जैक्ट सेम है जैसे फ्रंट में था, two twenty five fifty five R eighteen. Tyre section आप वीडियो को पॉज कर कर भी देख सकते हैं। डायमेंशंस की बात करें, यहाँ पर आपको लेंथ 4.4 मीटर, विड्थ आपको 1.8 मीटर, व्हील बेस आपको 2.6 मीटर, टर्निंग रेडियस आपको 5.5 मीटर मिलता है। सेफ्टी के अंदर आपको E P B, adaptive brake lights, active turn signal, traction control system, E S C, A B S with E B D, ISOFIX, dual note, electric horn, ये आपका shark fin antenna, high mount stop lamp, rear defogger, rear wiper, rear washer, seat belt latch with dual locking tongue, front seat belt with lap pretensioner, reverse parking assist sensor.
Double crack prevention system 360 degree आता है आपके मॉडल एस के अंदर। जीप का लोगो, यहाँ पर आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है, जो कुछ इस प्रकार की आपको दिखती है ऑन होने के बाद। ये आपका indicator, driver air bag, passenger air bag, side air bag, all row full length side curtain air bags, auto hold for four by four automatic transmission. ये आपकी दूसरी साइड की एलईडी टेल लाइट। यहाँ पर आपको एस लिखा हुआ मिल जाएगा, वो ग्रे कलर के अंदर है। यहाँ पर आपको कैमरा दिया जाता है, उसी के नीचे आप नंबर प्लेट लगा पाएंगे। नंबर प्लेट के ऊपर गिरने के लिए लाइट दी जाती है यहाँ पर। और अगर आपको बूट एक्सेस करना है तो आप इस लीवर को खींच सकते हैं बटन दबाकर भी। फोर बाई फोर की बैजिंग, ये आपका रिफ्लेक्टर, पार्किंग सेंसर्स, आपको रेयर में फोर पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। ये आपका टोइंग हुक लगाने के लिए जगह दी गई है। ऐसे दिखता है आपका एग्जॉस्ट नोट। आप बूट की के ऊपर डबल प्रेस करने के बाद भी ओपन कर सकते हैं। आपको टीपीएमएस भी आता है और ऑक्यूपेंट डिटेक्शन सिस्टम भी आता है। आपको फोर बाई फोर वेरिएंट के अंदर four by four system, Jeep active drive, select terrain, hill descent control जो कि फोर बाई फोर ऑटोमेटिक के अंदर आएगा, हिल स्टार्ट असिस्ट आएगा। यहाँ पर आपको हुक दिए जाते हैं। कुछ इस प्रकार से आप अपना जो है स्पेयर व्हील यहाँ पर देख पाएंगे। बात करें स्पेयर व्हील के टायर सेक्शन की, यहाँ पर आपको मिलता है two one five sixty five R sixteen. थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर दी जाती है, यहाँ पर भी दी जाती है। स्पेयर व्हील होने के बावजूद भी आपको स्टील व्हील मिलता है। यूनिबॉडी स्ट्रक्चर डिज़ाइन है जिससे सेफ्टी इंक्रीज हुई है। जीप लाइफ ऐप के द्वारा आप vehicle health status, drive analytics, location services, detail trip analytics, safety service with stolen vehicle assist access कर पाएंगे। वन टच से ही आपका जो है बूट क्लोज हो जाएगा। तो इतना था आपकी इस jeep compass मॉडल एस के exterior और सेफ्टी के बारे में। बताइए आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शंस के अंदर। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसके फुल डेप्थ इंटीरियर के बारे में। बने रहिए हमारे चैनल पर और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा जिन्होंने अब तक नहीं किया। धन्यवाद। भारत माता की।